सो हे गाइस अब सभी का स्वाकत है दोस्तों आज मैं करने जा रहा हो रियल्मी एक्स्टी का फुल एन फाइनल इन डेप्ट रिव्यू मैं इस डिवैस को पिछले कुछ दिनों से यूज़ कर रहा था तो आज मैं इस डिटल एनलैसिस करके आप लोग बताऊंगा इसका प्रो लोग को बताने जा रहा हूं तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसका बिल्ट एन डिजाइन के बारे में हम सब को बता है जो है ग्लास बोड़ी है ठीक है और जो वाइट पर्ल वाइट है कलर बहुत ही सुन्दर लगता है डिजाइन आपको निराश नहीं करेगी यह प् लाता चल जाएगा मैंने जो फर्स्ट इंप्रेशन था उसमें ज्यादा अच्छा नहीं लगा जो मेरा इन है क्योंकि जो फिलिंग है उतना सॉलिट फिलिंग नहीं है और पहले मुझे लगा एक ग्लास बोड़ मतलब प्लास्टिक बड़ी है पॉली कर्बन क्योंकि मैं र मतलब हर दिन देखता हो तो मुझे मतलब बहुत ही अच्छा लगता है इतना खुब्सूरत डिवाइस है आप इसे अगर सामने से देखेंगे तब यह विलिप कर पाएंगे और इस मिवाइल का भी डिस्पे के बार में बात करते हैं हम सब को पता है सिक्स फेंड फोर इंच आप फोर यह थे इस लाएस पर इस करते हैं है कि अधिर इस फैसली बूली जाएंगे मेरा फर्स्ट एमोलेड डिस्प्रे वाला मॉबाइल है थीक्ए और मैंने इसको पहली मतलब लिया था एक मिनिट उसके बाद जब मैंने रियल मी टू प्रो जो कि आई पेस डिस्पेय तो उसको देखा तो मुझे मतलब इतना बुरा लगर मतलब मुबाइल पर डिस्पेय इतना खराब था अब वेसली तो मैं बोलूगा अगर आप आप IPS डिस्पेय जाते हैं तो लिजिए और मधि यूस यूस कर लिए तो आप इस डिप्टेय में कोई को मतलब क्व्ले नहीं है प्यों सबको पता है इसमें Snapdragon का 712 processor है जो की बहुती पार्स चलता है इसमें PUBG चल जाएक आराम से और जो इसका function है बहुती स्मूध है एक दब मक्षन की तरह चलता है आप देखिए इसके battery के बारे में बात करें तो इसमें 4000 mh की battery मीलती है आपको कोई problem नहीं होने वाला है अगर मैं इसका speaker के बारे में बात करो ठीक है बहुती क्लियर है Dolby का आपको support मिल जाता है क्लियर साउंड है ज्यादा लाउड नहीं है ठीक है लेकिन इतना बुरा भी नहीं average से उपर है तो इससे आपको कोई problem नहीं होने वाली है और तो अभी बात करते हैं इसका camera के बारे में जो इसका है main feature पीछे में सब को बता है quad core camera setup मिल जाता है 64 8 2 प्लस 2 यह इसका quad core setup और front इससे आप wide angle 919 degree तक आपको इसका field of view मिल जाएगा उसके बाद आपका जो dedicated 64 megapixel का मिल जाएगा जिससे आप वीडियो recording के बारे मैं बात करो तो मैं आप लोगों कुछ sample दिखा देता हूं अब इससे slow motion ठीक टाइम लैप्स और 4K तक वीडियो रेर कमेरा से होने वाली है और जो front camera 16 megapixel बहुत ही बरिया quality इमेज आपको देखे सेल्फी जो portrait mode बहुत ही बरिया आता है या जी section भी बहुत ही बहतर है तो अब तक तो मैंने इस mobile का सब अच्छे चीज़ी बताया पूर आप लोग बोल रहे हो को शायद इसमें तो कमी क्या सब कूती अच्छा लेकिन मैं जो एक problem इस पर लगी है वह हीटिंग इसमें हीटिंग इसमें हीटिंग इसमें थोरा फेस कर रहा है तो इसमें एक problem है heating issue का मुझे पता नहीं है और कोई सी कोई से फेस हो रहा है या नहीं मैं मैं मिज़े starting से ही हो रहा है कि कि मैंने जब अनबक्सिंग करके इसे बूट अप किया था तब इसमें मुझे थुरा हीट लग रहा था लेकिन जब मैं कैमरा को हिस्ट करता हूँ तो जादा ही हीट हो जाता है आप लोग कमेंड करके जरूर बताएगा अगर आपको भी प्रॉलम हो रहा है